नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका हार्दिक स्वाकत है। पित के जुड़े सभी रोगों का एक इलाज, जीरा। दोस्तों, हमारा रसोईगर धेरों मसाले से भर रहता है। इनी में से जीरा भी एक ऐसा मसाला है जो खाने का सवाद दुगना कर देता है। आयुरवेद गरंथ में जीरे के बहुत सारे फाइदे बताएगे हैं। दिखने में जीरा एक छोटा सा दाना है, लेकिन इसके गुण कई तरह की बिमारियों का एक रामबन इलाज है। हम में से अधिकतर लोग जीरे के फाइदों से अंजान हैं। ऐसे में यदि इसकी सही जानकारी और सही इस्तमाल करने का तरीका समझ लिया जाए, तियो भ्यंकर से भ्यंकर रोग भी जड़ से मिटाए जासकते हैं। आईए जानते हैं जीरे के बेमुसार फाइदों के बारे में और इस्तमाल के तरीकों के बारे में पेट को साफ रखता है। आपको यह जानकर हेरानी होगी कि जीरे के निमित इस्तमाल से पेट को साफ रखा जासकता है। इससे ना किवर पेट समंदित रोगों से मुक्ती पाई जासकती हैं, बलकि इससे हमारे पाचंत अंतर में भी सुधार लाया जासकता है। जीरे को हलका भून कर एक गिलास पानी में मिलाकर, रोजाना पीने से आपको कबच जैसे बेमारियों से तुरंत राहत मिलेगी। इसे रोजमर्रा में इस्तमाल करने पर पेट और पाचंत अंतर अच्छा हो जाता है। हाजमा अकसर खराब रहता है तो भोजन के दोरान चाच में भुना हुआ जीरा और काली मिर्च डाल कर पीने से इससे आपको निजात मिल जाती है। मुटापा दूर करने में मददकार। यदि आप अपने बड़े हुए वजन से प्रेसान हैं तो जीरे के फाइदे आपके लिए रामबान साबित होचते हैं। इसके लिए एक बगोने में पानी भर कर एक छोटा चमच जीरा डालें। उसे उबाल कर रात भर के लिए रख दीजी। अब सुबे इसपानी को छान कर हलका कोसा गरम करके सहद के साथ पीने से पेट के आसपास की जमा हुई चर्वी तो रंत खतम होने लगती हैं। ऐसा लगतार एक हापते तक करने से आप अपना वजन दो से तीन किलो तक कम कर सकते हैं। यादास्त को बढ़ाता है जीरा। यदि आप चीजों को जल्दी भूल जाते हैं और लाख प्रितन के बावजूद भी अपने कमजोर यादास्त को ठीक नहीं कर पा रहे हैं तो जीरा आपके लिए भगवान का वरदान साबित होसता है। रोजाना आदा चमबच जीरा खाने से मेमोरी पावर बढ़ती हैं। अयुरुवेद के अंसा जीरे में एंटी उक्षण उच मातरा में पाये जाते हैं। जिससे हमारी यादास्त सही होती हैं। तवचा में लाई निखान। आज के समय में खुबसूरत तवचा हर कोई पा साथी इससे तवचा उजली और नरम भी हो जाती हैं। तो दोस्तो आप भी जीरे का परियोग करके इससे होने वाले फाइदों को उठासकते हैं। और पित के जुड़े सभी तरह के रोगों से चुटकारा पासकते हैं। तो दोस्तो यह थी हमारी वडियो। अगर आपको ह हमारी वडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ में आप हमारी चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का इकोन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वडियो की नोटिफकेशन आती रहें धन्यवाद दोस्तों